हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन क्या पढ़ेंगे? मैथ्स के चूज द करेक्ट आंसर. अपन अब क्या कर रहे हैं? Revision स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, विच नंबर नेम 255। इनमें से कौन सा नंबर है जो 255 है? तो देखो यहाँ पे क्या लिख रखा है, 255, 247 और 238। तो अपन को क्या चाहिए? 255। 255 कहाँ है? ये रहा। तो यहाँ पे आप क्या लगा दोगे? राइट लगा दोगे। फिर question number second is the smallest even number is. यहाँ आपको बताना है कि सबसे छोटा इवन नंबर कौन सा है, कौन सा बोला है? इवन नंबर। अब इवन नंबर क्या होते हैं? जो 2 के टेबल में आते हैं, जैसे 2, 4, 6, 8, 10, 12, तो वो क्या होता है? इवन नंबर। लेकिन ये इन्होंने क्या बोला? सबसे छोटा इवन नंबर। तो सबसे छोटा इवन नंबर कौन है? 2। तो आप क्या कर दोगे यहाँ पे? 2 पर राइट लगा दोगे, ठीक है। फिर 371 इज ए नंबर, जो 371 है वो कौन सा नंबर है? ऑड नंबर है या इवन नंबर? तो देखो लास्ट में क्या आ रहा है? 1। तो 1 तो 2 के टेबल में आता नहीं है, तो कौन सा नंबर हुआ? ऑड नंबर, ठीक है। आया समझ में, है ना। अब यहाँ क्वेश्चन नंबर 2 देखो, write greater than, less than और equal to in the given blanks. आपको क्या करना है? ग्रेटर देन और लेस देन पे क्या बनाना है? साइन बनाना है। अब देखो 450 और 506, इन दोनों में से बड़ा कौन है? 506। तो अब ये 506 पे क्या बना दोगे? ऐसे एरो का निशान बना दोगे। फिर 285 है और यहाँ पे भी 285, दोनों क्या इक्वल है, तो यहाँ पे इक्वल टू का साइन लगाओगे। फिर 369 और यहाँ 208 है, तो इसमें से बड़ा कौन है? 369, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं, राइट द एक्सपांडेड फॉर्म। क्या है? एक्सपांडेड फॉर्म है। अब क्या लिखा है यहाँ पे? 245 एक्सपांड करना है, तो यहाँ आपने 2 लिखा, 2 के पीछे कितनी डिजिट है? 1 2, तो आप कितने जीरो लगाओगे? 1 2, फिर क्या लगा दोगे? प्लस। फिर कौन है? 4, तो 4, 4 के पीछे कितनी डिजिट है? 1, तो 1 0 प्लस 5, तो ये हो गया 200 प्लस 40 प्लस 5। जो अपन बोलते हैं वही लिखना है इनको एक्सपांड करके। ऐसे नेक्स्ट देखो 356, तो 3 लिखा, 3 के पीछे कितनी डिजिट है? 2, तो 300 प्लस 50 प्लस 6, ठीक है, 300 प्लस। अब क्वेश्चन नंबर 4 देखो, circle the greatest number in each of the following. आपको क्या करना है? ग्रेटेस्ट नंबर पर क्या बनाना है? सर्कल बनाना है। तो यहाँ पे देखो 560, 650, 506, 456, बड़ा कौन है यहाँ पे? 650, तो 650 पे आप क्या बना दोगे? सर्कल बना दोगे, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, 495, 281, 716 और 805, तो बड़ा कौन है यहाँ पे? 805, तो 805 पे आप क्या बना दोगे? सर्कल बना दोगे, ठीक है। आया समझ में, है ना। ये अब आपको, आपको क्या करना है? कंप्लीट करना है, ठीक है। Thank you and have a nice day.